शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, हर हर महादेव। आप सभी दर्शकों का मेरे YouTube चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दर्शकों, सोमवार के दिन भगवान शिव का समर्पित होता है। सोमवार के दिन भगवान शिव की पूजा अर्चना की जाती है। जब भी हम भगवान शिव की पूजा अर्चना करते हैं तो हमें कुछ बातों का विशेष कर ध्यान रखना चाहिए। अगर हम उनकी पूजा में ये गलतियां कर देते हैं और यह वस्तुएं उन्हें समर्पित कर देते हैं तो शिव हमसे रुष्ट हो जाते हैं और हमसे नाराज़ हो जाते हैं। सोमवार के दिन भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए पूजा की जाती है। कहते हैं शिव जी अपने भक्तों की श्रद्धा और भक्ति से आसानी से प्रसन्न हो जाते हैं, इसलिए उन्हें भोले बाबा भी कहा जाता है। हालांकि शिव जी को प्रसन्न करना जितना आसान है, उतने ही जल्दी वे पूजा में हुई हल्की सी चूक से भी नाराज़ हो जाते हैं। इसलिए यदि सोमवार के दिन आप व्रत करते हैं या फिर शिव की पूजा करते हैं तो यह बातों का विशेषकर ध्यान रखें। सोमवार का दिन भगवान शिव को समर्पित होता है। मान्यता है कि सोमवार के दिन भगवान शिव और उनके पूरे परिवार की पूजा अर्चना व्रत करने से भगवान शिव शीघ्र प्रसन्न हो जाते हैं और हर मनोकामना पूर्ण करते हैं। हालांकि भगवान शिव की पूजा करते समय हमें कुछ बातों का विशेषकर ध्यान रखना चाहिए। आपको यह गलती सोमवार के दिन नहीं करनी चाहिए। सोमवार की पूजा में कभी भी काले रंग के आप कपड़े ना पहनकर बैठें। सोमवार का व्रत और पूजा करते हैं तो इस दिन किसी भी तरह का गलत या अनैतिक काम आप ना करें। सोमवार के दिन जुआ खेलने से, चोरी करने से और झूठ बोलने से आप बचें। भगवान शिव की पूजा में तुलसी का प्रयोग भूलकर भी ना करें। शिव जी को नारियल चढ़ाना शुभ होता है, लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि नारियल का पानी कभी भी भगवान शिव को हमें नहीं चढ़ाना चाहिए। सोमवार के दिन शिव जी को प्रसन्न करने के लिए पूजा में हरा, लाल, सफ़ेद, केसर या पीला या आसमानी रंग के वस्त्र आप पहन सकते हैं। इसके अलावा इस दिन की पूजा में भोले बाबा को चावल अक्षत अवश्य ही अर्पित करें। यह इस बात का विशेष ध्यान रखें कि चावल का दाना टूटा हुआ नहीं होना चाहिए। सोमवार के दिन जाने वाली पूजा में यदि बेलपत्र, अक्षत, चंदन, धतूरा और आंकड़े का फूल शामिल किया जाए तो भगवान शिव शीघ्र ही प्रसन्न होकर हमारी मनोकामना को पूर्ण करते हैं। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा, चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को आप प्रेस कर दीजिए, जिससे मेरा जो भी नया वीडियो आएगा वो सबसे पहले आप तक पहुंचेगा। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, हर हर महादेव।